subscribe to his YouTube channel and press the bell icon so that you never miss any update yes it's totally free hello friends you can see I'm so glad you do so much I love you to make this video you can't make it video I can't get it I can't get it I'm just just I am I can't it's I'm it's I don't do I can't it's I can't use भीडियो में आपको बताने वाला हूँ एसे मैं कुछ टिप्स आपको बताऊंगा की जिसपे आप पर्फालो करके स्वांशेंस मैं को कूर्डोल कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों, मेरा नम वे फुल भारतवाज है, नौलिज जियान में आपका सौगत है, आईए कुछ नए आजानती हैं. तो दोस्तों, आपका सबकुर्णिशन में को कंट्रोल करने का सबसे पहले स्टेप है, वे है मेडिटेशन का, मेडिटेशन हमें जरूर करनी चाहिए, श्रीमत भगवत गीता में किसी को श्री किष्ण जी ने कहा है ध्यान योगा, किसी चीज़ पर हम फोकस लगाकर के बैट जाते हैं, और सिर्फ एक ही चीज़ पर हम फोकस लगाई जाते हैं, इसी को कहा जाता है मेडिटेशन, मेडिटेशन से हमारा जो मन होता है, वो कंट्रोल हो जाता है, जब हम एक ही चीज़ पर बार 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 प्रैक्टेस करते रहते हैं, तो हमारी उस काम में आद एक्चली दोस्तों क्या है हम लोगों जिस समाज में रहते हैं उस समाज में positive mind बहुत कम देखने को मिलता है और negative minds के बहुत सारे लोग देखने के लिए मिल जाते हैं अगर आप कोई भी काम आप करने जा रहे हो तो आप से हमेशा यही कहा जाएगा कि यह काम मत कर इसमें कोई भी फाइदा नहीं है इसमें तेरा कोई उस करने के ना है तो इस से हमारे अदर एक negativity आल जाती है और हम उस काम को करना छोड़ देते हैं कि तेरे से पढ़ाई नहीं होगी तो आप तो उसके अंदर क्या आएगा उसके अंदर नेगेटिविटी आ जाएगी कि हमें अपने को यह नहीं सोचेगा कि उससे काम नहीं होगा जो सफ़र व्यक्ति होते हैं वो हमेशा कैसे पर ही चलते हैं बहुवली मूवी आपने जरूर देखी होगी बहुवली मूवी में जब बहुवली की सेना कालके से लड़ रही होती है और जब कालके बहुवली सेना का धज काट करके अपने धज लहरा देता है तो बहुबली के जो प्रधान होता है या जो पंडित होता है वह निगल करके कहता है कि आज हमारी सेना पर दुष्मन का धर्ज लहरा रहा है मिरत्यू यही है तो मिरत्यू पूरी सेना घबड़ा जाती है एकदम से कि मिरत्यू मिरत्यू पूरी सेना घबड़ा जाती है आपने देखा होगा अगर आपको समझने आये तो अभी मैं आपको यह सीन दूंगा टेक है जब पूरी सेना घबड़ा जाती है तो वह डर के मारे काब ने लगते हैं मतलब बहु बली की सेना डरसे काब ने लगते हैं इसी दौरान क्या होता है बहु बली क्या करता है बहु बली पूरी सेना को अलग सा मोटिवेट कर लेता है पंधित ने बोला मृगतिव उसने एक negative commands दाला पूरी सेना घवड़ा गई उस negative और पूरी सेना एक डरसी गई भागने लगी कि अब हमारी हार पक्की है ठीक है पूरी सेना के सब्सक्राइब कर देता है दुश्मन से पीट दिखा कर भागना है यही तो है मिरत्यू मतलब वो पूरी सेना को एक अलगसी पावर फिर से डाल देता है और उसमें क्या कहता है कि मैं उस दुश्मन से लड़ने जा रहा हूं मैं उस दुश्मन को मारने जा रहा हूं मैं एक अलगी जो शाजरता है यह होता है एक पॉजिटिव माइंड हमें हमे आज दिन मेरा खराब रहा बाइक पंचर हो गई बॉस ने डाट दिया यह रहा वो रहा ओफिस लेट पहुंचा हूँ ठीक है लेकिन अगर आप इसको पॉजिटिव माइड लेकर के चलें नहीं भाई आज मेरी बाइक पंचर तो हुई पर मुझे आज पता चल गया कि अपनी मुहले के पड़ोस में याद एक पंचर वाले की भी दुकान है मैं तो याद जल्दी जल्दी में आज उसको देखी न नहीं पाता था तुरंत ओफिस निगल जाता था यार ओफिस पहुचने से अज मुझे पता चला कि मेरा बास मुसकर कैसे गुस्सा होता है आज तक मैंने अभी कभी तब बास का गुस्सा ही नहीं देखा था एक तम पॉजिटिव माइंड ठीक है तीसरे स्टैप पर चलते ह जाना करें आए और कि मुझे कुष उस गोल पर कॉचना है और कि इसी वी तरीके से पहुचना है मैं उस गोल पॉसिल कर रहूँ गा और यार मण अज-अची पहडियां और तक हम कस다는 आप को प 수고 उने कर दो हमकी मुझा मोद पया Balance देखना चालू करते हो, कितना मेराраш budget है, क्या है अगर आपका budget fail हो जाता है तो आप क्या करते हो कही ना खही सा पैसअ जोड़ने की कोश़िष करते हो міजे तो भूमने जाना है ये एक नया mobile लेना चाहते हो तो उसके लिए भी आप पैसा जोड़ने चालू करते हो, वो ऐसा होता है गोल, कोई लिए जरूर कोशिश कर दे रहते हो आप, आप अगर एक स्टुटेंट हो, आपके फादर हैं, कि बेटा तू पढ़ाई कर तेरे लिए एक बाइक दिला दूगा मैं, आप बहुत जोरू से अगर आप एसा करते हैं, तो आपको स्बकॉंडिशम मैंड आपको तरह के thoughts देता रहेगा, कि बेटा अगर तुझे उस गोल तक पहुंचना है, तो ये कर, ये कर, ये कर, उस step के thought न होगार चलते हैं, तो आप अपने गोल तक पहुंच सकते हैं, और किसी तरीक से आपको स् पक्ता है चौथा मैंड है हमारा तो वो है अपने मन को लगाम लगाएं यह for example meditation की तरह ही हो गया अगर आप meditation करेंगे तो आपको अपने मन की लगाम अपने आप लगी रहेगी आपका मन आप अपने गोल को एचीव करना चाहते हैं लेकिन आप फेल हो जाते हैं कोई आपने step चला उसमें आप फेल हो गए तो उसमें क्या होगा आपका confidence level low जाएगा लेकिन उसमें आपको अपने उपर विश्वास पनाए रखना है नहीं मुझे अपने आपके उपर पूरा विश् पनाए रखिए जब आपके उपर अपना विश्वास होगा ना तब आपको subconscious mind आपको विभिन परकार के thoughts आपके मन में डालता ही रहगा तो क्या का मैंने घुद पर विश्वास पनाए रखिए हमारा अगला जो point है वो है सम्मान के साथ जीए कहने का मेरा मतलब यह है आप क कोई भी काम कर रहे है ठीक है तो कोई कह देता है वे तु यह काम कर रहा है इतना छुटा काम कर रहा है यह तो क्या होता है इसमें आपका ego hurt हो जाता है वो नहीं होने देना है अगर वो आपका ego hurt हो गया और उस वजह से आपने काम छोड़ा आपको सफलता नहीं मिलेगी तो तो अपने ego को बनाए रखें, मजबूत बनाए रखें, सम्मान के साथ जीएं, आप अपने आप से कहें कि मैं आज तो ये काम कर रहा हूँ, पर एक साल के बाद जब मैं इसी काम से सफल हो जाऊँगा, तब मुझे पता है कि यही बंदा मेरी तारीफ करने के लिए आएगा। तो दोस्तों आपने दोगर ने देखा कि किस तरीके से मैंने ये points आपको बताए हैं, अगर आप इन points को follow करते हैं और इसी पर चलते हैं, तो आपको जीत पका मिलेगी ही मिलेगी, अगर आप कुछ भी इसमें, जैसे आप अपने ego के काम को fail हो जाते हैं, तो दोस्तों fail होने कि आपको एक हिम्मत मिलनी चाहिए, ना कि आपको होसला down होना चाहिए, आपको एक होसला आना चाहिए कि मैं fail हुआ हूँ, addition भी अपने बलग को बनाते बनाते 10,000 बार fail हुए थे, जब उनसे ये बार पूछी गई थी, कि आप 10,000 बार fail होकर के आखिरकार आपने बलग बन दाले हैं, जिनसे बलग नहीं बनाये जा सकता है, मतलब पूरे का पूरो नहीं positive में ही अपना thoughts दाले थे, तो दोस्तों हमें सब positive रहना चाहिए, ये चीज़ आपको भले चाहिए पता हो, पर आप उस पर चलते नहीं हो, क्योंकि आपके चालो तरफ अधिकतर negativity चाहिए है, दोस्तों फिर मिलेंगे, दोस्तों इस वीडियो में लाल बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई story के साथ, जिसमें मैं आपको थोड़ा सा और motivate करने की कोशिश करूँगा, तब तक लिए नमस्कार दोस्तों, good bye